Hello Friends, मैं हूं रितु और आप सभी का स्वागत है हमारे रेसिपीज़ के किचन में। बारिश का मौसम आता है उसके पहले आते हैं मार्केट में जामुन, और जामुन का अगर हम जूस घर में बनाते हैं तो बहुत ही टेस्टी और हेल्दी होता है। तो चलिए इसे बनाने के लिए शुरुआत करते हैं जामुन के Shorts. तो यहाँ हमने जामुन का जूस बनाने के लिए लिया है जामुन। तो जामुन जब मार्केट से लेके आते हैं तो थोड़े बड़े साइज़ वाले जामुन लेके आएंगे, क्योंकि हम जब इसका जूस बनाते हैं तो अच्छा टेस्टी और गाढ़ा रहता है, थोड़ा कड़वा सा नहीं लगता है। अगर आप छोटे साइज़ के जामुन लेंगे तो उसमें थोड़ी हल्की सी कड़वाहट होती है, पर मोटे जामुन लेंगे तो उसमें कड़वाहट ज़्यादा नहीं होती है। तो थोड़े से मोटे साइज़ के लेना है। और अभी अभी हमें जो पल्प है ये पल्प को अलग कर लेना है और बीजा को अलग से निकाल के रख लेंगे। आप चाहे तो बीजा को इसको सुखा कर भी इसका पाउडर तैयार कर सकते हैं। डायबिटीज़ पेशेंट के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। तो अभी हम इसका पल्प निकाल के अलग कर लेते हैं। अगर आप थोड़े सॉफ्ट्स वाले जामुन लेंगे तो प्रेस करने से ही जो उसकी बीज होती हैं ये निकल आती हैं। तो हमने सारा पल्प अलग कर लिया है और एक बाउल में इसे निकाल लिया है। अब तैयार करना है हमें जूस। तो हम लेंगे एक ब्लेंडर। तो हमने एक ब्लेंडर ले लिया है, यानी मिक्सी जूसर ले लिया है, उसमें हमने डाल दिया है जामुन के पल्प। और अब इसमें डाल देंगे हम शक्कर का पाउडर। यहाँ आप चाहे तो शक्कर भी डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं, बट पाउडर रहेगा तो बेहतर रहेगा। तो हमने इसमें शुगर पाउडर डाल दिया है। अब इसमें डालेंगे नमक। तो आप रेगुलर नमक नहीं डालना है, इसमें डालना है काला नमक, क्योंकि काला नमक जो होता है ये जूस में बहुत अच्छा टेस्ट देता है। और अभी हम इसमें डालेंगे लेमन जूस। तो लेमन की जो सीड्स है उसे निकाल लिया है और जूस इसमें डाल दिया है। तो हमने आधा लेमन लिया है, पूरा लेमन नहीं डाला है। और अब इसमें डालेंगे हम आइस क्यूब्स। तो आप अपने जितना आपको ठंडा चाहिए उसके अकॉर्डिंग आपने इसमें डाल देना है आइस क्यूब। और आप डाल दिया है इसमें थोड़ा पानी। और पानी डालने के बाद में यहीं से हमने अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। तो लगभग दो मिनट इसे अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। आप देख सकते हैं जो ठंड होती है उसकी जो हमने आइस डाली है उसकी ठंडक की इसमें भाप आ रही है। और अब यह जो हमने इसे तैयार करेंगे वो Shorts तैयार करेंगे। तो Shorts के हमने छोटे वाले जो ग्लासेस होते हैं वो लिए हैं, बिल्कुल छोटे साइज़ के ये ग्लास हैं। और अभी इसे हमें कर लेना है डेकोरेट। तो डेकोरेट करने के लिए ये जो ऊपर की जो आ, किनारी होती है हम इसके ऊपर डेकोरेशन करेंगे। तो यहाँ हम डेकोरेट करेंगे इसे। आ, थोड़ा सा हमने लिया है काला नमक और उसमें डाल दिया है हमने शुगर पाउडर। और अभी इसे ग्लास को हमने थोड़े से पानी में डिप कर लिया है। और हम लेंगे यहाँ पे प्लेट, और प्लेट में मैंने यहाँ पे थोड़ा सा शुगर पाउडर और काला नमक मिक्स करके इसमें डाल दिया है। कोशिश करें कि अच्छा फाइन सा पाउडर ही यूज़ करें इसमें, ताकि हम जब इसमें ग्लास को डिप करें तो ये अच्छे से उसकी जो किनारे हैं उसके ऊपर आ जाएगा। तो हमने पहली बार कर लिया, दूसरी बार में भी इसे इस तरीके से आप गोल घुमाएंगे तो ये अच्छे से लग जाएगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं जो ग्लास की किनारी है उसके ऊपर शुगर और नमक की कोटिंग अच्छे से लगी है। हमने तीनों ग्लास ऐसे ही रेडी कर लिए हैं और अभी हमने जो जूस तैयार किया है उसे इसमें डाल देते हैं।
और आप फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आपको मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो यहाँ हमने तीनों ग्लास में जूस डाल दिया है। बहुत ही प्यारा लुक आया है और इसका जूस का कलर भी बहुत प्यारा है। तो तीनों Shorts रेडी हो गए हैं, अभी इसे हम सर्व करते हैं। तो तीन शॉट का जूस बन के रेडी हो गया है और तीन Shorts का जूस हमारे जूसर में हमने रखा हुआ है। तो हमारे कुल टोटल छः ग्लास यानी छः Shorts का जूस बन के रेडी हो गया है। तो आपको इसकी रेसिपी कैसी लगी है और ये आपको कितना अच्छा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और, और भी नई रेसिपीज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.